स्वागत है आपका करंट अफेयर विद Akarsh में। आज की यानी 29 September 2023 के करंट अफेयर को जानेंगे। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर वन, भारत में किस कंपनी ने भूकंप चेतावनी प्रणाली लॉन्च की जिसकी मदद से भूकंप आने से पहले चेतावनी मिल जाएगी? सही आंसर है option number D, Google. Google ने भारत में भूकंप चेतावनी प्रणाली को एंड्रॉइड फोन्स में लॉन्च किया है। ये कुछ इस तरीके से चेतावनी देगा। क्वेश्चन नंबर टू, केंद्र सरकार ने मणिपुर के पहाड़ी इलाकों में कितने महीनों के लिए आसफा बढ़ाया? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, छह महीने। केंद्र सरकार ने छह महीने के लिए मणिपुर के पहाड़ी इलाकों में आसफा को बढ़ाया हिंसा के चलते। Question number three, M S Swaminathan का अट्ठानबे वर्ष की आयु में निधन हो गया। इन्हें भारत में किस कृषि क्रांति का जनक कहा जाता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, हरित क्रांति। एम एस स्वामीनाथन को हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। इन्होंने 1968 में हरित क्रांति की शुरुआत की थी और ये इनकी तस्वीर है। Question number four, Asian Games 2023 में महिलाओं की 60 किलोग्राम सांडा वुशु स्पर्धा में नाओरेम रोशिबीना देवी ने कौन सा पदक जीता? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, रजत पदक। ये इनकी तस्वीर है और इन्होंने महिला सांडा वुशु में रजत पदक जीता। क्वेश्चन नंबर फाइव, भारतीय वायुसेना को किस कंपनी से पहला डॉर्नियर डीओ 228 विमान मिला? सही आंसर है option number A, H A L. Hindustan Aeronautics Limited ने इसका निर्माण किया है और ये डुओ 228 की तस्वीर है। Question number six, UN report के अनुसार किस साल तक भारत की 20% आबादी बुजुर्ग हो जाएगी? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 2050। 2050 तक भारत की 20% आबादी बुजुर्ग हो जाएगी और सदी के अंत तक 36% आबादी बुजुर्ग हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर सेवन, आईसीसी पुरुष क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 के लिए भारतीय क्रिकेट टीम के उप कप्तान कौन होंगे? सही आंसर है option number B, Hardik Pandya. Hardik Pandya भारतीय क्रिकेट टीम के उप कप्तान होंगे वर्ल्ड कप के लिए और captain Rohit Sharma. Question number eight, विश्व हृदय दिवस कब मनाया जाता है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 29 September. हर साल 29 September को यह दिवस मनाया जाता है और इस साल की इसकी थीम है use heart no halt. Question number nine, global innovation index 2023 में भारत की रैंक क्या रही? तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 40। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत की 40वीं रैंक रही।
भार, भारत 132 अर्थव्यवस्थाओं में से 40वें रैंक पर बरकरार रहा। 2015 में भारत की इक्यासवीं रैंक थी। पहले पे स्विट्जरलैंड है, 136 पे नाइजीरिया और बारहवें पर चीन है। क्वेश्चन नंबर टेन, नासा के किस रोवर ने मंगल ग्रह पर सुपर फास्ट नेविगेशन का रिकॉर्ड बनाया? सही आंसर है option number A, Perseverance Mars rover. ये इस रोवर की तस्वीर है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, उत्तराखंड सरकार ने रोपवे के लिए किस कंपनी के साथ 2000 करोड़ का समझौता किया? सही आंसर है option number D, Poma group. ये उत्तराखंड सरकार और पोमा ग्रुप के समझौते के समय की तस्वीर है। Question number twelve, world talent ranking में भारत बावनवें पायदान से गिरकर किस स्थान पर पहुंचा? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, छप्पनवें। भारत छप्पनवें स्थान तक गिर गया है। दुनिया के चौसठ अर्थव्यवस्थाओं में से भारत छप्पनवें स्थान पर जा फिसला। पहले स्थान पर स्विट्जरलैंड है, आखिरी स्थान यानी चौसठवें स्थान पर मंगोलिया है, यूएसए पंद्रहवें स्थान पर है और चाइना इकतालीसवें स्थान पर है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, झाड़ूदान पहल से किसने इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज कराया? सही आंसर है option number B, SP Singh. SP Singh ने झाड़ूदान की पहल से अपना नाम इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में दर्ज कराया। यूपीएसआरटीसी के प्रिंसिपल हैं एसपी सिंह और ये पहल 2014 में शुरुआत हुई थी। Question number fourteen, Times Higher Education ने वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 में भारत की कितनी यूनिवर्सिटी को शामिल किया? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इक्यानवे। टाइम्स हायर एजुकेशन में भारत की इक्यानवे यूनिवर्सिटी शामिल हुई हैं। इसमें 108 देशों और रीजन के 1904 यूनिवर्सिटियों को शामिल किया गया था। Question number 15, green office space में कौन सा शहर पहले स्थान पर रहा? सही आंसर है option number A, Bengaluru. Bengaluru इसमें पहले स्थान पर था और ये एक ग्रीन हाउस स्पेस ऑफिस की तस्वीर है। चलिए आ जाते हैं आज के इतिहास की ओर। इंग्लैंड में पहले मैरिज ब्यूरो की शुरुआत आज ही के दिन 1650 में हुई। सत्रह सौ नवासी में आज ही अमेरिका के युद्ध विभाग ने स्थायी सेना की स्थापना की। Madras chamber of commerce and industries की स्थापना 29 सितंबर 1836 को हुई। इटली ने आज ही के दिन 1911 में ओटोमन साम्राज्य के खिलाफ युद्ध की घोषणा की।
डीजल इंजन का आविष्कार करने वाले रुडोल्फ डीजल का निधन 29 सितंबर 1913 को हुआ था। टेलीफोन से पहला अंतरमहाद्वीपीय संदेश आज ही के दिन 1915 में भेजा गया। भारत के पहले राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार ब्रजेश मिश्रा का जन्म 29 सितंबर 1928 को हुआ। आरती साहा ने आज ही के दिन उन्नीस सौ उनसठ में इंग्लिश चैनल को तैरकर पार किया। आज ही के दिन उन्नीस सौ बासठ में कोलकाता में बिरला तारामंडल खुला। विश्व की पहली महिला अंतरिक्ष पर्यटक ईरानी मूल की अमेरिकी नागरिक अनुशेह अंसारी 29 सितंबर 2004 को पृथ्वी पर सफलतापूर्वक लैंडिंग की। Thank you very much. अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।